जय हिंद। आज हम पढ़ने वाले हैं mp gk test series में mp gk के अति महत्वपूर्ण प्रश्न। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के कौन से जिले में अफीम की खेती की जाती है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, मंदसौर में। मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले में अफीम की खेती की जाती है। मंदसौर मध्य प्रदेश में अफीम उत्पादन में प्रथम जिला है। मध्य मंदसौर के पशुपतिनाथ मंदिर की तुलना नेपाल के पशुपति मंदिर से की जाती है। मंदसौर में पशुपतिनाथ मंदिर जो है वह शिवना नदी के तट पर स्थित है। यह भी आपको याद रखना है, अक्सर पूछा जाता है मध्य प्रदेश का पशुपतिनाथ मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है, तो आपका आंसर होगा शिवना नदी पर। और अफीम की खेती में मध्य प्रदेश में पहला स्थान है मंदसौर जिले का। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यदि आप लोग MP POLICE Constable Exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप परीक्षा ऐप पर जाकर ऑनलाइन टेस्ट लगा सकते हैं, जहां पर आप लोगों को यह टेस्ट सीरीज 50% डिस्काउंट पर मिलेगी यदि आप हमारा कूपन कोड दबंग 50 यूज करते हैं। तो तुरंत जाइए और इस टेस्ट सीरीज को लगाइए, क्योंकि इस टेस्ट सीरीज में 50 से भी ज़्यादा टेस्ट पेपर है जहां टेस्ट का फुल एनालिसिस किया जाएगा और आपको एमपी के टॉपर्स के बीच में अपनी रैंक देखने को मिलेगी। तो तुरंत परीक्षा ऐप पर जाकर यह टेस्ट सीरीज लगाइए और अपने वर्दी पहनने के सपने को साकार कीजिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर हमारा, भारत राज्य वन रिपोर्ट 2015 के अनुसार देश के किस राज्य में सबसे अधिक वन आच्छादन है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, मध्य प्रदेश राज्य में। भारत राज्य वन रिपोर्ट 2015 के अनुसार देश के मध्य प्रदेश राज्य में सबसे अधिक वन आच्छादन है। मध्य प्रदेश के वनों में सर्वाधिक वन सागौन वृक्ष के पाए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश में मैंगनीज किन जिलों में पाई जाती है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, बालाघाट एवं छिंदवाड़ा जिलों में। मध्य प्रदेश में मैंगनीज बालाघाट एवं छिंदवाड़ा जिलों में पाई जाती है। बालाघाट को मध्य प्रदेश की मैंगनीज नगरी के रूप में भी जाना जाता है तथा छिंदवाड़ा क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मोहज माता मंदिर शिवपुरी में कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, तेराही में। मोहज माता मंदिर शिवपुरी के तेराही में स्थित है। शिवपुरी ग्वालियर के सिंधिया वंश की ग्रीष्मकालीन राजधानी थी, तो यह भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, सतना जिले में गोला मठ कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, मैहर में। सतना जिले में गोला मठ मैहर में स्थित है। सतना जिले के मैहर में प्रसिद्ध शारदा माता मंदिर भी स्थित है, जो अक्सर पूछा जाता है, आपको यह भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मंदसौर में शिवना नदी के किनारे कौन सा प्रसिद्ध मंदिर स्थित है? तो अभी मैंने आपको बताया था, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर एक, पशुपतिनाथ। मंदसौर में शिवना नदी के तट पर प्रसिद्ध पशुपतिनाथ मंदिर स्थित है, जिसकी तुलना नेपाल के पशुपतिनाथ मंदिर से की जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, हरदा जिले की प्रसिद्ध तेली की सराय कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक हंडिया में। हरदा जिले की प्रसिद्ध तेली की सराय हरदा जिले के हंडिया में स्थित है। हंडिया हरदा जिले में नर्मदा नदी के किनारे स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश के किस शहर से मशहूर गायक कुमार गंधर्व संबंधित हैं? तो इसका जो राइट आंसर वह है ऑप्शन नंबर तीन देवास से। मध्य प्रदेश के देवास शहर से मशहूर गायक कुमार गंधर्व का संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा, जनसंख्या के आधार पर मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा शहर कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर एक इंदौर। जनसंख्या के आधार पर मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा शहर इंदौर है और साथ ही इंदौर मध्य प्रदेश में जनसंख्या के आधार पर सबसे बड़ा संभाग भी है। तो दोनों ही कंडीशन में सबसे बड़ा इंदौर है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, विशेष जनजाति की जनसंख्या में नंबर एक स्थान पर कौन सा राज्य है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन मध्य प्रदेश राज्य। विशेष जनजाति की जनसंख्या में नंबर एक स्थान पर मध्य प्रदेश राज्य है। मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति भील जनजाति है तथा मध्य प्रदेश की सबसे पिछड़ी जनजाति आपको याद रखना है भारिया जनजाति है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राष्ट्रीय उद्यान में सर्वाधिक कृष्ण मृग पाए जाते हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान में सर्वाधिक कृष्ण मृग पाए जाते हैं। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान होशंगाबाद जिले में स्थित है। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान में प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़ भी स्थित है, जिसकी ऊंचाई है 1350 मीटर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब से प्रभाव में है? तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर दो उन्नीस सौ बहत्तर से। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में पारित हुआ था। इसके अंतर्गत राष्ट्रीय उद्यानों और वन्य प्राणी अभ्यारण्यों की स्थापना की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, यमुना में ना मिलने वाली नदी कौन सी है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, सोन नदी यमुना में नहीं मिलती है। सोन नदी गंगा नदी में मिलती है। सोन नदी का उद्गम अमरकंटक में होता है। सोन नदी बिहार में गंगा नदी में मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, बरोडिया सिंचाई नहर किस नदी से संबंधित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो चंबल नदी से। बरोडिया सिंचाई नहर चंबल नदी से संबंधित है। चंबल नदी का उद्गम महू के निकट जानापावा पहाड़ी से होता है। यह उत्तर प्रदेश के इटावा में यमुना नदी में मिलती है। तो आपसे पूछा जा सकता है चंबल नदी किस नदी में मिलती है, तो आपका आंसर होगा यमुना नदी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मार्बल के सर्वाधिक उद्योग वाला जिला कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक कटनी। कटनी जो है यह मार्बल का सर्वाधिक उद्योग वाला जिला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश में सड़कों का घनत्व कितना है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर चार, इकतीस किलोमीटर प्रति सौ वर्ग किलोमीटर मध्य प्रदेश में सड़कों का घनत्व है। जबकि राष्ट्रीय औसत घनत्व जो है वह तिरासी किलोमीटर प्रति सौ किलोमीटर है और मध्य प्रदेश का है इकतीस किलोमीटर प्रति सौ वर्ग किलोमीटर। प्रदेश में सर्वाधिक सड़क घनत्व वाला जिला सतना तथा सबसे कम सड़क घनत्व वाला जिला श्योपुर है। तो इससे दो क्वेश्चन आपके तैयार होते हैं। मध्य प्रदेश का सर्वाधिक सड़क घनत्व वाला जिला कौन सा है? तो आपका आंसर होगा सतना। और सबसे कम सड़क घनत्व वाला जिला कौन सा है? तो आपका आंसर होगा श्योपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, कौन सी नदी गांधी सागर अभ्यारण्य को दो भागों में विभाजित करती है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, चंबल नदी गांधी सागर अभ्यारण्य को दो भागों में विभाजित करती है। चंबल नदी का उद्गम महू के निकट जानापाव पहाड़ी से हुआ है। यह नदी अपने मार्ग में खड्ड का निर्माण करती है जो डाकुओं के लिए आश्रय स्थल का कार्य करता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश के सर्वाधिक पिछड़े जनजाति कौन सी है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, भारिया जनजाति। मध्य प्रदेश की सर्वाधिक पिछड़ी जनजाति भारिया जनजाति है। इस जनजाति को भूमिया के नाम से भी जाना जाता है। यह मध्य प्रदेश की सबसे पिछड़ी जनजाति है। यह जनजाति भरनोती बोली बोलती है। आपसे पूछा जा सकता है भारिया जनजाति कौन सी जनजाति बोलती है? तो भरनोती बोली बोलती है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, नेहरू स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, इंदौर में। नेहरू स्टेडियम इंदौर में स्थित है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मुमताज महल की कब्र कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे मुमताज महल की कब्र कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर वह है ऑप्शन नंबर एक, बुरहानपुर में। मुमताज महल की कब्र बुरहानपुर में स्थित है। मुमताज महल की याद में शाहजहां ने आगरा में ताजमहल का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर चार, एन बी लोहानी। मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयोग के प्रथम अध्यक्ष एन बी लोहानी थे। वर्तमान में राज्य निर्वाचन आयोग के अध्यक्ष बसंत प्रताप सिंह हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, महाकाल की नगरी के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, उज्जैन को महाकाल की नगरी के नाम से जाना जाता है। उज्जैन को मध्य प्रदेश की धार्मिक नगरी के रूप में भी जाना जाता है। उज्जैन में महाकाल मंदिर क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर 23, कमला नेहरू प्राणी संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो, इंदौर में। कमला नेहरू प्राणी संग्रहालय इंदौर में स्थित है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश खेलकूद एवं युवक कल्याण विभाग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, भोपाल में। मध्य प्रदेश खेलकूद एवं युवक कल्याण विभाग का मुख्यालय भोपाल में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुआ नृत्य किस क्षेत्र का है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, बघेलखंड। सुआ नृत्य बघेलखंड क्षेत्र का है।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश में इज्तिमा नामक वार्षिक समागम कहाँ होता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर एक, प्रदेश की राजधानी भोपाल में। प्रदेश में इज्तिमा नामक वार्षिक समागम प्रदेश की राजधानी भोपाल में प्रतिवर्ष आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, महाजनपद युग में उज्जैन निम्नलिखित में से किसकी राजधानी थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो, अवंती। महाजनपद युग में उज्जैन की राजधानी अवंती थी। महाजनपद युग में कुल 16 महाजनपद थी, जिनमें सबसे बड़ी जो जनपद थी वह मगध साम्राज्य था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश में भगोरिया नृत्य किस जिले का है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर तीन, झाबुआ। मध्य प्रदेश में भगोरिया नृत्य का संबंध झाबुआ जिले से है। भगोरिया नृत्य भील जनजाति द्वारा किया जाता है। तो यह भी पूछा जा सकता है भगोरिया नृत्य किस जनजाति द्वारा किया जाता है, तो आपका आंसर होगा भील जनजाति के द्वारा। भील मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हमारा, प्राचीन काल में महामलिस्तान के नाम से कौन सा स्थान प्रसिद्ध था? तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, विदिशा। प्राचीन काल में महामलिस्तान के नाम से विदिशा स्थान प्रसिद्ध था। विदिशा में उदयगिरी की गुफा स्थित है। विदिशा का प्राचीन नाम बेसनगर या भेलसा था। तो यह पूछा गया क्वेश्चन है, तो आप याद रखेंगे विदिशा का प्राचीन नाम बेसनगर या भेलसा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर हमारा, मध्य प्रदेश में तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अंतर्गत विधिवत पंचायती राज किस तिथि को प्रारंभ हुआ? तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों वह है ऑप्शन नंबर डी, 20 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को। मध्य प्रदेश में तिहत्तरवें संविधान संशोधन के अंतर्गत पंचायती राज 20 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को प्रारंभ हुआ था। पंचायती राज का वर्णन संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में किया गया है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहां पर मैंने आप लोगों के लिए क्विज रखी हुई है जिसका आंसर आप लोगों को मुझे कमेंट करके बताना है। आज की क्विज है, लक्ष्मीबाई की समाधि मध्य प्रदेश के किस स्थान पर है? तो इसका जो राइट आंसर है वह आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक करें, हमारे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें। और यदि आप लोगों को MP police constable exam, MP forest exam एवं एमपी सरकार के किसी भी एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस की वीडियो देखना है तो आप उन्हें चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वहां से देख सकते हैं। और आप mp gk के बेस्ट वीडियोस देखना चाहते हैं तो भी आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वहां से देख सकते हैं। और इन सभी वीडियोस की pdf File download करने के लिए आप वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पर क्लिक करके आसानी से pdf download कर सकते हैं। जय हिंद दोस्तों।